हे गाइस, मैं हूं shivani, वेलकम है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पे। आज मैं आपको बताने वाली हूं कि यदि आपने graduation कंप्लीट कर लिया है तो आपको mukhyamantrikanyautthanyojana की तरफ से 25000 मिलने वाले हैं। तो उसके लिए आप घर बैठे अपने मोबाइल से कैसे ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हो वो मैं आपको आज बताऊंगी। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ, अगर वीडियो पसंद आए तो like, share, comments and channel को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। इसी तरह का वीडियो जो है आपको हमेशा मिलते रहेगा और आपको हेल्प मिलते रहेगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आपको जो है साइट पे चले जाना है, अगर इसका लिंक नहीं है तो मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। गाइस यहाँ पे आप देख सकते हो स्नातक के लिए ये लिंक दिया गया है। यहाँ पे फॉर्म अप्लाई करने के लिए तो यहाँ पे जो है फर्स्ट या सेकंड लाइन जो है रजिस्ट्रेशन का ऑप्शन आ रहा है, आप देख सकते हो। यहाँ पे जो है क्लिक कर लेना है। तो चलिए हम यहाँ पे क्लिक कर लेते हैं। यहाँ पे क्लिक करने के बाद गाइस आप देख सकते हो यहाँ पे आपको रजिस्ट्रेशन पंजीकरण करने के लिए यहाँ क्लिक करें, मतलब रजिस्ट्रेशन करने के लिए पहले आपको यहाँ पे क्लिक करना होगा। फॉर्म भरने के लिए पंजीकरण अनिवार्य है, पंजीकरण के लिए यहाँ क्लिक करें। तो चलिए हम यहाँ पे क्लिक कर लेते हैं। पहले पहले हमको जो है पंजीकरण करना है, यानी कि रजिस्ट्रेशन करना है, उसके बाद लॉगिन करना है और वहाँ पे जो है सारा डिटेल्स हमको फिल करना है लॉगिन करने के बाद। तो चलिए हम रजिस्ट्रेशन कर लेते हैं। यहाँ पे यहाँ पे देख सकते हो आप, नेम आपको फिल करना है पहले, फादर्स नेम सेकंड में है, डेट ऑफ बर्थ है, नीचे कैटेगरी है, सारा डिटेल्स जितना भी डिटेल्स यहाँ पे आपको जो है मांग रहा है यहाँ पे आपको भर देना है और नीचे जो है सबमिट का ऑप्शन आएगा उसको सबमिट कर देना है। आप देख सकते हो category, mobile number, Aadhaar number और नीचे जो है आपको पासवर्ड, यानी कि आपको एक पासवर्ड बनाना है अपने मन से और एक कंफर्म, मतलब वही पासवर्ड को फिर से यहाँ पे री इंटर करना है, वो कंफर्म पासवर्ड हो गया। और यहाँ पे जो है कैप्चा, वो कैप्चा यहाँ पे डाल के और रजिस्टर पे जो है क्लिक कर देना है। गाइस ये पासवर्ड जो है ये आपको कहीं से नहीं मिलेगा, ये पासवर्ड आपको खुद बनाना है और उसको याद रखना है, उसको कहीं पे लिख लेना है या फिर स्क्रीनशॉट ले लेना है। तो चलिए अब हम बैक चलते हैं। इसी तरीके से जो है आपके नंबर पे एक ओटीपी आएगा और वहाँ पे रजिस्ट्रेशन नंबर और पासवर्ड को आपको लिख लेना है। उसके बाद गाइस बैक आके लॉगिन करने के लिए यहाँ क्लिक करें, फिर आपको लॉगिन करना है। तो आप देख सकते हो यहाँ पे लिखा हुआ है, यहाँ पे जो है आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद गाइस जो आपका यूज़र आईडी, यूज़र आईडी क्या है, जो आपका रजिस्ट्रेशन नंबर आपको मिलेगा आपके नंबर पे, वो रजिस्ट्रेशन आईडी वही हो गया आपका यूज़र आईडी। और जो आपने पासवर्ड बनाया है वो पासवर्ड आपको यहाँ पे डाल देना है और कैप्चा आप देख सकते हो वो यहाँ पे एंटर कर देना है और लॉगिन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद गाइस एक पेज ओपन होगा, वहाँ पे आपका सारा डिटेल फिर से आपको मांगेगा, आपका जो है डॉक्यूमेंट्स वहाँ पे ऐड करना है। डॉक्यूमेंट्स जैसे कि आपका ग्रेजुएशन का जो मार्कशीट का फाइनल का मार्कशीट है उसका देना है, आधार कार्ड देना है, बैंक अकाउंट का पासबुक देना है, और यही सब जो भी वहाँ पे मांगेगा आपको उसमें ऐड कर देना है गाइस। कैसे आप घर बैठे अपने मोबाइल से जो है कर सकते हो रजिस्ट्रेशन और फॉर्म फिल कर सकते हो गाइस, आपको कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है। तो चलिए आज के लिए बस इतना ही। अगर वीडियो पसंद आए तो like share comments and channel को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा।